पिछले नौ साड़े नौ वर्स के अंदर देश के अंदर जो परिवर्तन आया है उसको हर वेक्ति मैसूस करता है जो जिस शेत्र में हैं दुनिया के अंदर भारत का सम्मान बढ़ा है विकास की बड़ी बड़ी योजनाएं देश के अंदर प्रारप हुई है गरीब कल्याण योजनाओं का लाफ सब का साथ और सब के विकास के भाव के साथ बिना भेट भाव के गाओं गरीब किसान नौजवान महलाएं और समाज के प्रतेख बिक्तिके लोगों को प्रप्त तो आने वाले समय में अब हंडेट परसेंट सिचुरेशन की तरफ हम कैसे बढ़ सकते हैं इस दृष्टी से यह संकल्प यात्रा गाउं गाउं जा रही है और उत्रमदेश में इसके लिए 536 वीडियो बेंड हर जन्बत में चल लए है इनका कारिकरप का ही इसी बात से है कि आपे आपने सरकार की योजनाओं के भी इस्तौल देखे हैं स्वास्ते मेले भी लग रहे हैं आयुस्मान काड़ भी बनेंगे और नाधारती परक योजनाओं का लाग लोगों को प्राप्त हो इसके फॉम भी भरे जाएंगे वह यह मैंनों कोई कल्पना कर सकता था कि नौ वर्स में चार करोड लोगों के घर देश के अंदर बनेंगे और उनमें से बच्पन लाग गाउं घर के उत्तर प्रदेश में मिले हैं यह कल्पना थी लेकिन यह आज़ वास्तिविक धरातन पर उतरतावा दिखाई दिया है कोई सोस्ता था कि देश के अंदर पचास करोड लोगों को फ्री में आयुस्मान भारत के अंदर पांच लाग रुप्ये की स्वास्ति भीमा का कबर मिलेगा लेकिन यह वास्तिविक्ता है उत्तर देश में दस करोड लोगों को श्योजना का लाग पराप्त हो रहा है प्रधान मंत्री अम्न योजना का लाग पहले पैसा दे के भी सरकारी दुकानों पे खात्या नहीं मिल पाता था और आज देश के अंदर असी करोड लोग बलकि अगले पांच वर्स तक फिरी में राशन की सुन्ता हर गरीब परिवार को प्राप्त होगी इसकी भी कारंटी मोदी की कारंटी के अध्यम से आप सब को प्राप्त हो गई है